नमस्कार साथियों, आज हम करेंगे कक्षा छठी की वर्कशीट। वर्कशीट संख्या अड़तीस आ गई आपके पास और तेईस February को आपके पास आ गई थी ये वर्कशीट। गणित की वर्कशीट रहेगी। इसमें हमारा मेन टॉपिक रहेगा पूर्णांकों का योग, यानी पूर्णांकों को जोड़ना। अब पूर्णांकों को कैसे जोड़ते हैं, पूर्णांक होते क्या हैं, सबसे पहले यह पता होना चाहिए आपको। देखो मैं एक बार मार्कर ले लेता हूँ। देखो पहले पूर्णांकों के बारे में पता होना चाहिए। पूर्णांक होते हैं जीरो, इस साइड प्लस की संख्या है, प्लस एक या प्लस का निशान लगाओ या ना लगाओ, एक दो तीन ऐसे अनंत तक जाएगी, ठीक है। ऐसे इस साइड माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन और इस साइड भी अनंत तक जाएगी, ठीक है। ये सारी प्लस और माइनस की संख्याएँ आपकी क्या कहलाती है, पूर्णांक कहलाती हैं, ठीक है दोस्तों। पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। जब हमारे पास दो धनात्मक पूर्णांक हो तो हम उन्हें जोड़ते हैं। जैसे एक तो प्लस का चार दे दिया इन्होंने, ठीक है, ब्रैकेट लगा दी, फिर प्लस में करके प्लस पाँच दे दिया। ये ब्रैकेट का मतलब यह है कि ये दोनों धनात्मक पूर्णांक हैं और ये प्लस क्या दे रहा है कि ये जोड़ने हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएंगे, जुड़ के जुड़ जाएंगे दोनों, ये बोल रहा है जुड़ जाएंगे। पाँच और चार कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा, प्लस का नौ उत्तर हो जाएगा। या आप इसको यूँ भी बोल सकते हो कि नौ भी लिख सकते हो, ठीक है दोस्तों। ये क्वेश्चन तो हो गया आपका। अगला नेक्स्ट देखिए, यहाँ पे देखिए, हम तभी जोड़ते हैं जब हमारे पास दो ऋणात्मक पूर्णांक होते हैं, परंतु उत्तर में ऋणात्मक चिन्ह लगा देंगे। जोड़ने किस किस केस में जोड़ेंगे, दोनों प्लस हो या दोनों क्या हो, ऋणात्मक हो, माइनस के हो। जैसे माइनस दो लिया इसने, फिर प्लस का निशान, फिर माइनस एक, दोनों क्या थे, एक ही उसके थे, ऋणात्मक पूर्णांक थे, तो जुड़ जाएंगे। क्या हो जाएंगे जुड़ के, माइनस एक और माइनस का दो, माइनस के तीन हो जाएंगे, या दो और एक तीन हो जाएंगे। निशान किसका आएगा, माइनस का आएगा, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखनी है आपको। प्लस धनात्मक पूर्णांक में धनात्मक जुड़ेगा, ऋणात्मक में ऋणात्मक जुड़ जाएगा। अब आगे देख लेते हैं। जब हम एक धनात्मक पूर्णांक एक ऋणात्मक पूर्णांक को जोड़ना तो हो तो हमें इन पूर्णांकों को संख्यात्मक मानों को देखकर घटाना चाहिए, परंतु उत्तर के साथ वही चिन्ह लगेगा जो बड़ी संख्या के साथ लगा हुआ। दोनों संख्या में बड़ी संख्या जांचने के लिए उनके साथ लगे प्लस या माइनस चिन्ह को जोड़ छोड़ दीजिए। देखिए मैं समझा देता हूँ क्वेश्चन के साथ, आपको अच्छे समझ में आ जाएगा। जैसे इसने क्या कहा कि एक तो आपके पास प्लस का चार है, ठीक है, फिर हमें प्लस करना है किसके साथ, ऋणात्मक वाले के साथ, ऋणात्मक आ गया, ठीक है। दोनों पे माइनस होता, दोनों पे प्लस होता तो हम जोड़ देते, लेकिन यहाँ पे देखिए जुड़ेंगे तो सही है, लेकिन एक पे प्लस का साइन है, एक पे माइनस का साइन है, तो सीधा घटा दो। बड़ी संख्या कौन सी है, सात, और इसमें से चार घटा दो, तीन आ गया, तीन आना है। बस आपको अभी ये देखना है साइन किसका आएगा। साइन इसमें क्या बोल रहा है, उत्तर के साथ वही चिन्ह लगेगा। ये उत्तर हो गया अपना, जो बड़ी संख्या के साथ लगा है। बड़ी संख्या कौन सी है, सात, सात के साथ कौन सा चिन्ह लगा, माइनस का, तो माइनस का तीन उत्तर हो जाएगा। ठीक है, इस चीज़ को आपको देखना है। और जब आपको देखना हो बड़ी छोटी संख्या कौन सी है, तो ऐसे बड़ी छोटी मत देखना कि प्लस का चार बड़ी माइनस सात बड़ी, तो ये बड़ी हो जाएगी, यहाँ तो संख्या बड़ी होती है। इसने कहा कि उनके साथ लगे प्लस या माइनस चिन्हों को छोड़ देते हैं, प्लस माइनस चिन्हों को छोड़ दो। देखो यहाँ मैंने छोड़ रखा है, जो बड़ी संख्या उसका साइन आ जाएगा, बड़ी संख्या माइनस साइन था। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास, एक क्वेश्चन देख लेते हैं। संख्या युग्म पाँच और माइनस पाँच में संख्याओं को जोड़ने पर शून्य प्राप्त होता है। ऐसी संख्याएं एक दूसरे के योज्य प्रतिलोम कहलाती हैं। जैसे इसने क्या लिया, मैं ले लेता हूँ सात में प्लस का सात में मैं जोड़ना चाह रहा हूँ दोस्तों माइनस सात। ठीक है, पहले तो क्या करूँगा, एक प्लस की एक माइनस की, तो क्या कर दूँगा, घटा दूंगा। सात में सात के कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। ठीक है, जीरो पे कोई साइन होता ही नहीं है। क्यों नहीं होता जीरो पे कोई साइन? क्योंकि देखो आप बोलोगे बड़ी संख्या का चिन्ह आएगा, कौन सी बड़ी है, दोनों बराबर है तो कोई चिन्ह नहीं आएगा, ध्यान रखना। ठीक है, वैसे भी जीरो पे कोई चिन्ह नहीं होता है, जहाँ तक ऋणात्मक काउंट नहीं होती है। और ये वाला चीज़ जो क्या कहलाएगी आपकी, योज्य प्रतिलोम कहलाएगा। ठीक है, ये इसका योज्य प्रतिलोम है और ये इसका योज्य प्रतिलोम है। ठीक है, योज्य प्रतिलोम का मतलब ऐसी संख्या जोड़ो कि वो उन दोनों का जोड़ क्या बना दे, जीरो बना दे। तो ये क्वेश्चन कर लेते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन आपके पास है, निम्न संख्या को योग ज्ञात कीजिए। पहला है सात में हमें जोड़ना है माइनस सात, ये किसकी है, प्लस की है, कोई साइन नहीं, प्लस की मानी जाएगी। अभी अभी किया था भाई, एक पे प्लस साइन है एक पे माइनस साइन है, तो घट जाएंगे। सात में सात गया जीरो, जीरो आ गया पहले का आंसर। तो दूसरा पाँच है, फिर प्लस का माइनस बारह है, ये चीज़ क्या है, प्लस की है, ध्यान रखना, कोई साइन नहीं तो प्लस की मानी जाएगी। एक पे प्लस साइन है एक पे माइनस साइन है, जब भी विपरीत साइन होंगे ना दोनों पे अलग अलग तो घट जाएंगे। बड़ी संख्या कौन सी, बारह में से क्या घटा दो, पाँच, कितना आंसर आ जाएगा, सात। अब ये देखना है सात किसका आएगा आपका, बड़ा साइन किस, बड़ी संख्या कौन सी, बारह, बारह पे क्या साइन है, माइनस का, तो ये उत्तर हो गया माइनस सात। मैं इसको रब कर देता हूँ। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन आ गया ये माइनस का नौ, फिर प्लस का आठ है और प्लस के पाँच है। जो दो संख्या पे सेम साइन है तो जुड़ जाएंगे, इन दोनों पे सेम साइन है तो जुड़ जाएंगे। कितना हो जाएगा, माइनस नौ, तो यूं कहीं छोड़ दो एक बार, आठ और पाँच कितना हो जाएगा, तेरह। अब देखिए इस पे प्लस साइन, इस पे माइनस साइन घट जाएंगे, तेरह में से नौ गया, जब घटाएंगे तो बिना साइन के घटाना है, तेरह में से नौ गया चार, आपको पता है चार उत्तर आना है। यहाँ पे देखिए मैं इसका लगा रहा हूँ, चार उत्तर आना है। आपको ये देखना है साइन कौन सा आएगा। जो बड़ी संख्या कौन सी है, तेरह, तेरह उसका साइन कितना प्लस का है तो प्लस का साइन आ जाएगा। अब प्लस का लगाओ या ना लगाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये वाला है, यहाँ कर रहा हूँ मैं, माइनस का बारह है, फिर प्लस का निशान लगा के फिर माइनस बारह, दोनों पे क्या साइन है, एक जैसा साइन है तो जुड़ जाएंगे। बारह बारह कितना हो जाएगा चौबीस, साइन कितना आ जाएगा माइनस का, तो माइनस का चौबीस आ जाएगा। अगला देखिए ये क्वेश्चन, इसको रफ कर देते हैं। अगला है माइनस का एक, ठीक है, प्लस है माइनस ग्यारह और प्लस है माइनस का दस। ये तो सारी संख्याएं क्या है माइनस की हैं, जुड़ जाएंगी। ग्यारह और एक बारह, बारह और दस बाईस उत्तर हो जाएगा माइनस का। ठीक है, सारी संख्याएं एक ही चिन्ह की हो तो जुड़ जाएंगी, चाहे वो माइनस हो चाहे प्लस हो। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर आ गया है एक सौ पच्चीस और माइनस एक चौबीस का योग ज्ञात कीजिए। एक सौ पच्चीस और माइनस एक सौ चौबीस का योग ऐसे लिखते हैं, एक प्लस का साइन एक माइनस का साइन है, घट जाएंगे। एक सौ पच्चीस में से एक चौबीस घटा दो, बड़ी में छोटी, एक आंसर आ गया, तो दो में दो जीरो, दो में दो जीरो, यानी एक उत्तर आ गया। अब एक निशान किसका आएगा, बड़ी संख्या का एक सौ पच्चीस, इसी का साइन आएगा, इस पर प्लस का साइन है, एक उत्तर हो गया आपका। प्लस एक लिखो या एक लिखो, आपकी मर्जी है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए आपके पास नेक्स्ट है तीन का योज्य प्रतिलोम। भाई ये भी, भी बताया था तीन का योज्य प्रतिलोम, ये प्लस का तीन है, भाई तीन बोला तो प्लस का तीन है। इसका योज्य प्रतिलोम का मतलब है इसमें ऐसी संख्या जोड़नी है कि ये कितना उत्तर दे दे, जीरो दे दे। अब इसमें क्या जोड़ेंगे, सेम संख्या ही घटा दो इसमें से, माइनस का तीन जोड़ दो इसमें। ठीक है, एक पे प्लस साइन एक पे साइन घट जाएगा, तीन में से तीन का जीरो उत्तर हो जाएगा। तो योज्य प्रतिलोम क्या आ जाएगा, माइनस का तीन। या सीधा रट लो दोस्तों, तीन का योज्य प्रतिलोम निकालना माइनस तीन, अगर माइनस तीन का निकालना पड़ जाए तो उसमें क्या जोड़ेंगे, प्लस का तीन जोड़ेंगे। ठीक है, तो ध्यान रखना जब माइनस तीन का पूछे तो प्लस का तीन आंसर, तीन का पूछे तो माइनस तीन का आंसर, उल्टा उल्टा आंसर होगा हमेशा, अंक वही रहेगा। माइनस चार का योज्य प्रतिलोम अभी बताया क्या हो जाएगा, प्लस का चार हो जाएगा, या इसको आप चार भी लिख सकते हो। का योग ज्ञात कीजिए भाई साहब, माइनस सात है, प्लस माइनस आठ है, प्लस माइनस का पंद्रह है और प्लस तीस है। सेम साइन कहाँ कहाँ है, अरे यार ये तो थोड़ा सा गलत हो गया, देखो दोबारा लिख देता हूँ मैं। यहाँ पे क्या है, माइनस सात प्लस में माइनस आठ है, माइनस पंद्रह है, प्लस में तीस है।
देखिए यहाँ पे आप ये संख्याएं माइनस की हैं, जुड़ जाएंगी, सात आठ पंद्रह पंद्रह माइनस का तीस हो जाएगा।
नहा लो कि नहाओ तो पानी गर्म।
अब यहाँ पे देखिए एक प्लस एक माइनस जो घट जाएंगे तीस में तीस का जीरो उत्तर हो जाएगा। ठीक है, तो आज की वीडियो में इतना ही था। सभी के मैंने आंसर आगे लिख दिए हैं, नोट कर लेना आप वीडियो रोक के, सॉल्यूशन भी नोट कर लेना। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें दोस्तों और अपने दोस्तों को शेयर करें और हमारे चैनल के साथ बने रहें। हम आपके लिए ऐसी वर्कशीट का वीडियो सॉल्यूशन लेके आते रहेंगे। Thanks for watching, bye bye friends.